Guys welcome to Target Sarkari Naukri. मैं इरशाद अली। उत्तर प्रदेश में यूपीपीएससी के द्वारा अगस्त के महीने में कई सारी परीक्षाएँ कराया जाना प्रस्तावित हैं, जो कि यूपीपीएससी कैलेंडर के अकॉर्डिंग है। इसमें आपकी खंड शिक्षा अधिकारी की भी परीक्षा है और अपर पीसीएस का मेंस का एग्जाम भी है। लेकिन अगर आप यूपीपीएससी की वेबसाइट पर जाकर के देखेंगे तो एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है आज ही, और ये एक से दो घंटे पहले का ही नोटिफिकेशन है। इस नोटिफिकेशन में जो है, जो प्रस्तावित एग्ज़ाम है यूपीपीएससी के द्वारा अगस्त महीने के, उनको जो है उनकी तिथि को स्थगित किया गया, पोस्टपोन किया गया है एग्ज़ाम को। कारण जो हमने पहले डिस्कस किया था एक से दो दिन पहले, कोरोना संक्रमण को लेकर के। आइए जानते हैं कौन से एग्ज़ाम यहाँ पोस्टपोन हो रहे हैं, क्या खंड शिक्षा अधिकारी का एग्ज़ाम कितने दिन आगे जा सकता है। देखिए यहाँ पर सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ सेवा, जिसे आप अपर पीसीएस के नाम से जानते हैं, इसकी मुख्य परीक्षा का परीक्षा दो, मुख्य परीक्षा 2019 और जो सहायक वन संरक्षक क्षेत्रीय वन अधिकारी की मुख्य परीक्षा 2019, इनके लिए जो परीक्षार्थी इसमें सफल घोषित हुए थे तो इनका मेंस का एग्ज़ाम लगा हुआ है। जो डेट रखी गई है वो 25 अगस्त है और एक की जिसमें कि अपर पीसीएस की कितनी है 25 अगस्त 2020 और दूसरा जो सहायक वन संरक्षक इसकी डेट है 29 सितंबर 2020। ये डेट जो यूपीपीएससी का कैलेंडर आया था उसके अकॉर्डिंग ये डेट फिक्स थी, ये एग्ज़ाम आपके अगस्त में कराए जाने थे, लेकिन अभी ये फ़िलहाल एक घंटे पहले ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है। शासन द्वारा निर्गत कोविड नाइन्टीन महामारी और संचारी रोगों के रोकथाम संबंधी आदेशों के क्रम में सप्ताह में, जैसे कि यूपी में दो दिन का लॉकडाउन रहता है, सैटरडे और संडे का, दो दिन का लॉकडाउन होने के दृष्टिगत अब जो है पीसीएस 2019 की जो मेंस की परीक्षा है उसको 22 सितंबर 2020 को कराया जाएगा और सहायक वन संरक्षक क्षेत्रीय वन अधिकारी की मुख्य परीक्षा इसको पंद्रह अक्टूबर को कराया जाएगा। इसको देखिए इन डेट्स पर कराए जाने का जो है निर्णय ले लिया गया है, जिसके संबंध में ये कार्यक्रम जो है जारी किया गया है। तो आप यहाँ समझ पा रहे हैं। देखिए अभी हमारा अगर खंड शिक्षा अधिकारी की बात करें, खंड शिक्षा अधिकारी का एग्ज़ाम तो इन दोनों एग्ज़ाम से भी पहले था, यानी 16 अगस्त को आपका खंड शिक्षा अधिकारी का एग्ज़ाम प्रस्तावित है और ये एग्ज़ाम जो है खंड शिक्षा अधिकारी के बाद में 25 अगस्त को, और ये आ, मतलब उसके बाद में ही ये दोनों प्रस्तावित थे, तो ये दोनों को तो फाइनली पोस्टपोन कर दिया गया है। अब बात आती है खंड शिक्षा अधिकारी की, तो आप यहाँ समझ गए हैं ये दोनों दोनों जो है राज्य में बहुत बड़ी परीक्षाएँ हैं जो स्थगित की गई हैं बचा खंड शिक्षा अधिकारी का। तो आप अब ये समझ लीजिएगा कि खंड शिक्षा अधिकारी की जो एग्ज़ाम तिथि है वो भी अब पोस्टपोन होना लगभग तय ही है। तो ये भी, इसका भी नोटिफिकेशन एक से दो दिन में आपको देखने को मिल जाएगा। हो सकता है कल आपको देखने को मिले खंड शिक्षा अधिकारी का जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जिसमें इसको स्थगित करने की बात आपको मिलेगी।
इंतज़ार करते हैं, क्योंकि अगर ये बहुत बड़े एग्ज़ाम हैं, जो स्टेट के सबसे बड़े एग्ज़ाम हैं, पर पीसीएस के एग्ज़ाम जो हैं, अगर ये पोस्टपोन हुए हैं तो ये खंड शिक्षा अधिकारी के एग्ज़ाम डेफिनेटली जो है पोस्टपोन होना ही है। चलिए इंतज़ार करते हैं और अपनी तैयारी को अभी जारी रखिएगा। ज़्यादा समय नहीं, ज़्यादा से ज़्यादा एक्सटेंड एक्सटेंड होगा तो वो सितंबर में आपकी डेट रखी जाएगी, ज़रूर सितंबर में ही वो डेट रखी जाएगी। और वो पत, जो यहाँ पर जैसे आप यहाँ देख पा रहे हैं 22 सितंबर, इस 22 सितंबर से पहले ही वो डेट रखी जानी है आपकी खंड शिक्षा अधिकारी की। फिर भी देखते हैं आयोग की तरफ से क्या डिसीजन लिया जाता है। आखिरी और अंतिम डिसीजन तो आयोग का ही है, लेकिन ये अब ज़्यादा साफ हो गया है कि खंड शिक्षा अधिकारी की जो एग्ज़ाम डेट है वो भी आगे अब स्थगित की जा सकती है। चलिए इस वीडियो में इतना ही रहने देते हैं। Thank you so much.